Hello friends, स्वागत है आपका हमारे इस Education Fighter YouTube channel के बैच अब की बार 400 पार में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज हम लोग देखेंगे Bihar board matric 2021 के लिए Sanskrit का VVI objective question का पार्ट टू, जो कि 2021 के एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। अगर आपने इस वीडियो के पहले का पार्ट नहीं देखा है तो उसे भी जाकर जरूर देख ले, जिसका लिंक ऊपर आई बटन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हमारा पहला क्वेश्चन है एक नंबर इंपॉर्टेंट है, ऋष्यादि प्रणीत को क्या कहते हैं? तो पहला ऑप्शन है भृतक, दूसरा है मृतक, तीसरा है कृतक और चौथा है हृतक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग नंबर कृतक। ऋष्यादि प्रणीत को कृतक कहा कहते हैं, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ग नंबर कृतक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा दो नंबर, वेद रूपी शास्त्र क्या होता है? तो पहला ऑप्शन है अनित्य, दूसरा है नित्य, तीसरा है कृत्य और चौथा है भृत्य। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ख नंबर नृत्य। वेद रूपी शास्त्र नृत्य होता है, इसलिए दो का सही आंसर हो जाएगा ख नंबर नृत्य। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा तीन नंबर, अपने नाम और रूप को छोड़कर कौन समुद्र में विलीन हो जाती है? तो पहला ऑप्शन है समुद्र, दूसरा है शरीर, तीसरा है भक्त और चौथा है नदी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा घ नंबर नदी। नदी अपने नाम और रूप को छोड़कर समुद्र में विलीन हो जाता है, इसलिए तीन का सही आंसर होगा घ नंबर नदी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा चार नंबर, विजय कैसे प्राप्त होती है? तो पहला ऑप्शन असत्य से, दूसरा है अपमान से, तीसरा है घृणा से और चौथा है सत्य से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा घ नंबर सत्य से। विजय सत्य से प्राप्त होती है, इसलिए चार का सही आंसर होगा घ नंबर सत्य से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा पाँच नंबर, किस पुरुष को मृत्यु के आने की जानकारी हो जाती है? तो पहला ऑप्शन है साधक को, दूसरा है असाधक को, तीसरा है मूर्ख को और चौथा है राजा को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क नंबर साधक को। साधक पुरुष को मृत्यु आने की जानकारी हो जाती है, इसलिए पाँच का सही आंसर होगा क नंबर साधक को। हमारा अगला क्वेश्चन है छः नंबर, इंपॉर्टेंट है, Mangalam पाठ में कैसे मंत्र संकलित है? तो पहला ऑप्शन है पद्यात्मक, दूसरा है गद्यात्मक, तीसरा है दोनों और चौथा है नाट्यात्मक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क नंबर पद्यात्मक। Mangalam पाठ में कैसे मंत्र संकलित हैं? तो पद्यात्मक। पद्यात्मक क्या होता है? यानी जो कविता यानी श्लोक के फॉर्म में जो रहता है उसे हम पद्यात्मक कहते हैं। तो Mangalam पाठ में श्लोक के फॉर्म में है, इसीलिए इसका सही आंसर होगा क नंबर पद्यात्मक। हमारा अगला क्वेश्चन है सात नंबर, Mangalam पाठ में परमात्मा की अपरा विद्या के पांच मंत्र किसके संकलित हैं? तो पहला ऑप्शन है उपनिषद के, दूसरा है वेद के, तीसरा है पुराण के और चौथा है तंत्र के। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क का नंबर उपनिषद के। Mangalam पाठ में परमात्मा की अपरा विद्या के पांच मंत्र उपनिषद से संकलित है, इसलिए सात का सही आंसर होगा क नंबर उपनिषद। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा आठ नंबर, किसकी विजय नहीं होती है? तो पहला ऑप्शन है सत्य की, दूसरा है असत्य की, तीसरा है धर्म की और चौथा है सत्य और असत्य दोनों की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ख नंबर असत्य की। असत्य की विजय नहीं होती है, इसलिए आठ का सही आंसर होगा ख नंबर असत्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा नौ नंबर, अनोर्नियाम महतो महिमान महात्मा मंत्र किस उपनिषद से संग्रहित है? तो पहला ऑप्शन है मुंडकोपनिषद, दूसरा कठोपनिषद, तीसरा तीसरा है श्वेताश्वतरोपनिषद और चौथा ईशावास्य उपनिषद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ख नंबर कठोपनिषद से। अनोर्नियाम महतो महिमान महात्मना मंत्र कठोपनिषद से संकलित है, इसलिए नौ का सही आंसर हो जाएगा ख नंबर कठोपनिषद। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा दस नंबर, नदियां किसे छोड़कर समुद्र में मिल जाती है? तो पहला ऑप्शन है काम रूप को, दूसरा है नाम रूप को, तीसरा है तम रूप को और चौथा है स्वास्थ्य रूप को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ख नंबर नाम रूप को। नदियां जो है वो नाम रूप को छोड़कर समुद्र में मिल जाती है, इसलिए दस का सही आंसर होगा ख नंबर नाम रूप को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा ग्यारह नंबर, Mangalam पाठ में किसके सिद्धांत का वर्णन किया गया? तो पहला ऑप्शन है काव्य शास्त्र, दूसरा है दर्शन शास्त्र, तीसरा है वेद और चौथा है पुराण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ख नंबर दस। प्रस्तुत पाठ में किसकी महिमा का गान किया गया? यानी इस क्वेश्चन में ऐसा भी रहेगा कि Mangalam पाठ में किसकी महिमा का गान किया गया? तो पहला ऑप्शन है एकत्र, दूसरा है देवात्मा, तीसरा परमात्मा और चौथा है मनुष्य की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग नंबर परमात्मा की। प्रस्तुत पाठ यानी Mangalam पाठ में किसकी महिमा का गान किया गया? तो परमात्मा की, इसलिए बारह का सही आंसर होगा ग नंबर परमात्मा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा तेरह नंबर, ये संसार किसके द्वारा अनुशासित है? तो पहला ऑप्शन है परमात्मा के द्वारा, दूसरा है मानव के द्वारा, तीसरा है दानव के द्वारा और चौथा है वीरों के द्वारा। तो इसका सही आंसर होगा क नंबर परमात्मा के द्वारा। ये संसार किससे अनुशासित है? तो परमात्मा के द्वारा अनुशासित है, इसलिए तेरह का सही आंसर होगा क नंबर परमात्मा के द्वारा।
तो इसी तरह के ढेर सारे VVI objective question पाने के लिए हमारे इस Education Fighter YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.